kark rashi दो हज़ार तेईस अप्रैल का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के बारे में महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। जितने भी दर्शक मेरे साथ जुड़े हुए हैं, पुराने व्यूअर्स तो मेरे जानते ही हैं, जो नए और व्यूअर्स मेरे साथ जुड़ गए प्रेडिक्शन उनके लिए है। मैं आप सभी को विदित करा देना चाहती हूँ कि जो हम राशिफल लेते हैं वो हम चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। That is आपके horoscope के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है उसी के हिसाब से ये प्रेडिक्शन होंगे। तो कृपया इनको सनसाइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के लिए महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो कर्क राशि वालों के लिए मैं देखती हूँ कि कुछ इस प्रकार की संभावना बनी हुई है कि दो कश्तियों में सवार, लेकिन दोनों में ही पार लग जाएंगे, यानी कि कार्य क्षेत्र की मेजर बात हो रही है। कुछ ऐसा योग बनेगा कि आप शायद अपने कार्य के विषय में सोचेंगे कि मैं अपना कार्य भी करूं या मैं जॉब कर रहा हूं तो मैं अपना कार्य साथ में करूं कि ना करूं। बिजनेस कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, दो चीजें इकट्ठे कर रहे हैं आप कुछ, वो आप क्या करेंगे मुझे नहीं पता, पर दो चीजों में इकट्ठे करने की सोचेंगे, या आपके मन में एक ये उलझन आएगी कि मैं ये वाला कार्य करूं कि ये वाला कार्य करूं। हो सकता है पुराना जो आप जॉब या बिजनेस कर रहे थे उसके बाद आपको नया एक ऑफर और मिल गया है और आप इस उलझन में हैं कि मैं इसको करूं या ना करूं। तो मैं ये बता दूं कि पुरानी जॉब भी अच्छी है और जो नई मिलेगी वो भी बहुत अच्छी होगी, दोनों ही जगह आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी नजर आती है। तो आप दोनों में से कोई भी चीज पकड़ सकते हैं और ज्यादातर दो कामों को इकट्ठे करने का योग है, यानी कि बिजनेस प्लस जॉब। तो अगर ऐसा होता है तो आप उसके लिए आगे बढ़ें, वो आपके लिए एक सक्सेसफुल चीज होगी। अब हम आ जाते हैं मैरिड अनमैरिड कपल्स पे। मैरिड अनमैरिड कपल्स के बारे में ये कहना चाहती हूँ, थोड़ा सा संयम रखेंगे तो सारी चीजें अच्छे से डील हो जाएंगी। हो सकता है घरेलू बातों से कभी थोड़ा मन अशांत सा हो, कुछ ऐसी घर में छोटी मोटी बात हो जाए। आपने पेशेंस को, महादेव को अपना आराध्य मानकर, उनको अपना आइडल मान के शांत रहना है। बहुत ही शीघ्र आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आनी शुरू होने वाली हैं, जो मुझे प्रेडिक्शन नजर आ रहा है प्रभु कृपा से। लेकिन उसके लिए इमोशनल वेग, आपके इमोशंस अपसाइड डाउन थोड़े हो रहे हैं, उसको नियंत्रित करने की आवश्यकता है। कुछ देख के इमोशन कुछ नेगेटिव हो गया, कभी पॉजिटिव हो गया, कभी ऊपर कभी नीचे, ये द्वंद्व चल रहे हैं, इनको आपने बैलेंस करना है। और बैलेंस के सबसे बड़े स्रोत कौन है? अर्धनारीश्वर। तो महादेव माँ गौरी के अर्धनारीश्वर रूप की स्तुति कीजिए, उनका स्तोत्र पढ़िए, इससे आपकी ये प्रॉब्लम इस महीने जड़ से समूल विनष्ट हो जाएगी। आप गूगल में टाइप करेंगे अर्धनारीश्वर स्तोत्र, you will get your स्तोत्र। रोज पढ़ना शुरू करें सात्विक होके। No non veg, no egg, no alcohol, no tobacco. और एकादशी के दिन हो सके तो व्रत कीजिए।
व्रत नहीं कर सकते हैं तो कम से कम अनियन, गार्लिक और ये राइस अपने आपने नहीं खाने। इन सब बातों का ध्यान रखें। ये महीना आपका सुखद है, कोई ऐसी खास परेशानी नहीं नजर आती। अब हम आ जाते हैं रोगों पे। तो थोड़ा सा मुझे लगता है पेट, पानी से रिलेटेड रोग, अगेन आपके उदर में कुछ रोग हो सकता है। पानी की मात्रा अच्छी बनाए रखें, बैलेंस, बहुत ज्यादा अत्यधिक पानी भी नहीं पीना और बहुत ज्यादा कम भी नहीं पीना, और मिर्ची मसाले वाले उग्र पदार्थ का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो कोई पुराना रोग एलिवेट हो सकता है। ठीक, अब हम आ जाते हैं लकी कलर की तरफ। तो लकी कलर निस्संदेह रूप से निकल कर आ रहा है व्हाइट एंड येलो। तो व्हाइट एंड येलो कलर के पदार्थ बना के प्रभु को खिलाएं सुबह और फिर उसका सेवन करें। इससे अच्छा रंगों का और कोई उपयोग नहीं हो सकता। वैसे वस्त्र खरीद के प्रभु को पहनाएं और फिर अपने जीवन में स्तोत्र पढ़कर उनका फिर अपने जीवन में आगे बढ़ें, तो देखेंगे आपके जीवन में नाना प्रकार के कष्टों को वो आपके कहने के पहले ही विनष्ट कर देंगे। सार इतना है कि जब भी आराधना करें मांगे कुछ ना, जो आपने आराधना करी निश्चल भाव से करें, बिना कुछ मांगे करें, निष्काम करें और प्रभु को अर्पित कर दें कि मैंने आपकी प्रसन्नता के लिए किया प्रभु। आप प्रसन्न तो सब कुछ मिल गया, जो आप प्रसन्न नहीं और सब कुछ मुझे मिल भी रहा है और आप मुझसे प्रसन्न नहीं, तो वो सब निसार। जो इस बात को समझ जाता है वो बहुत कुछ पा जाता है। जो लोभ में रह जाता है वो बस उसी उसी इच्छित वस्तु को तपस्याएं करके छोटी मोटी पा लेता है, फिर दोबारा किसी घोर परेशानी में फंस जाता है। ठीक है, तो आप अपनी आराधना करें और इस महीने को बहुत उत्तम व्यतीत कर लें। धन्यवाद।